जून 1994 व्यक्तित विकास सिविर कोटा में स्री प्रवचन सार गाथा असी पर प्रवचन क्रमांक चार जून की गाथा मूरू का अक्षय करने वाली है इसलिए मूरू का अक्षय करने के लिए कि बात्ता कैसी होनी चाहिए बात्ता कैसी हो जाइन है भगवान अरहंत के स्वरूप को जानता है उनका उपासक है उसका जीवन उसका बाई जीवन भी उसका आचार विचार भी कैसा होता है यह भी निश्चित है ना कल जो परशन था ना द्रव्या नो सारी चरण चरणा नो सारी द्रव वे जाइन जो होता है कि जिसका एक मात्र प्रियत तत्व शुद्ध चैतन ने होता है सारे विश्व में जैसे अन्य कहीं भी थोड़ा भी रंच भी प्रीती नहीं होती है उसी जाइन को हम कैसे लक्षनों से पैचाना किस तरह वो पैचाना जाता है तो हम इस तत्वग्यान के शिविर में तत्वग्यान की इस पावन गंगा में इस बात पर विचार कर रहे हैं कि जिस तत्वग्यान के द्वारा मुह का ख्षय होता है इस तत्वग्यान के संद्मुक्स जीव कैसा होता है उसका अचरण कैसा होता है हम तो मनुष्य हैं बहुत आगे बढ़ गए नार्की तिरियंच और देव तीनों से बहुत आगे बढ़ गए बहुत सुक्स विधाएं हमको उकलब्द है लेकिन जिसे तत्वग्यान अर्थात शुद्य चैतन ने प्रिय होता है उसका सब कुछ उसी पर समर्पित होता सब कुछ बाई ये सामग्री तो दूर्श उसका संपूर्ण जीवन उसका समर्पित होता एक एक्षण उसका समर्पित होता इसलिए तत्वग्यान तो प्लास्टिक सर्जरी है प्लास्टिक सर्जरी में कोई काला हो तो उसका सारा शरीर सारा चर्म बदल कर सुन्दर कर दिया जाता है तो ज्ञान भी प्लास्टिक सर्जरी है जिसमें आमूल चूल जीवन का परिवर्तन हो जाता है तो कैसा होता है उस तत्वक ज्यानी का अर्थात सच्चे जैन का लक्षण गो हम उसके आचार विचार की द्रश्टी से विचार कर रहे हैं काफी कुछ किया ना एक-एक जीवन की एक-एक क्रिया उस तत्वक ज्यान से अनुशाशित होती है ऐसा कभी नहीं मानना चाहिए कि तत्वक ज्यान तो घर में बैट कर थोड़ा साथ तत्वक ज्यान का विचार कर लो बस और इस से आगे क्या है घर में उसका क्या काम और बाजारों में और दुकानों पर उसका क्या काम पर एक एक क्रिया उससे अनुशाशित होती है तत्वक ज्यान से यदि ऐसा नहीं है तो वह तत्वक ज्यान असमर्थ है और वो मुग का क्षाय नहीं कर सके यदि ज्यान के लक्षन की बात करते है ज्यान का वास्तवक लक्षन कैसा होता है कभी सुना हूँ हमने भारत वर्ष में एक बड़े विद्वान मंदन मिश्र पंडित हुए उन मंदन मिश्र का घर जो पूछा जाता था तो क्या उत्तर मिलता था वो बात थोड़ी करते हैं एक बार एक विद्वान उस नगर में मंदन मिश्र का घर पूछते हुए कुएं पर आए और वहां पनिहारियां पानी भर रहे हैं उन्होंने उन पनिहारियों से पूछा कि मंदन मिश्र का घर कौन सा है एक पनिहारी क्या उत्तर देती है स्वता प्रमानम परता प्रमानम कीरांगना यत्र गिरंती तत्र द्वारस्थ नीडांतर सन्नि बद्धा जानाहितां मंदन मिश्र दाम त्रमान ग्यान स्वता होता है या परता होता है इस विशय पर जहां दर्वाजे पर जुलते हुए तोता और मैना वारता करते हों समझ लेना कि वो मंदन मिश्र का घर है ये नियाय का विशय प्रमान्यम स्वतावा परतोवा प्रमान ग्यान स्वता होता है या परता होता है हमसे जैन का घर पूछा जाए तो क्या जवाब है यहां है किसी जैन का घर कि सब है तो सही पर यहां तो चारों और प्याज और लेसन की बदुब आ रही है कि अब वो लक्षण होता है क्या जाइन का कि वो तो नहीं होता उसकी तो हम कर चुके चर्चा पर कैसा होता है कि जहां पर उन तोता और मेना की तरह सारे परिबार में, सारे घर में केवल शुद्ध चैतन्य की चर्चा होती हो और जिनके दर्वाजे पर घूमता हुआ अहिन सक कुता वो भी शुद्ध चैतन्य की चर्चा सुनता हो और जब घर में कोई विसमवादनी कथा हो तो वो कुता भूपने लगे कि ये विसमवादनी कथा बंद करो और चाइतन्य की चर्चा करो वो दिगंबर जैन का घर है अपने तो सब के ऐसे ही है क्योंगे तत्व ज्यान को समझ गये हैं न सब अच्छी तरह से इसलिए संपूर्ण जीवनिस से अनुशाशित हो एक एक क्रिया जीवन की हमारा एक एक ग्रास वो तत्व ज्यान पर अर्थात शुद्ध चैतन्य पर समर्पित हो हम भोजन क्यों करते हैं क्यों करें क्यों कि हमें रहा नहीं जाता और उस चैतन्य का अनुभव कर रहा है इसलिए करते हैं कमाई क्यों करते हैं वो पाप भी क्यों करते हैं इतना कारण है उसका कि अभी कक्षा इतनी नीची है फिर भी उस तत्वग्यान की रक्षा के लिए ही इस सब करते है अन्निता आकुलता बढ़ जाए कक्षा नीची है पुर्शार्थ मंद है तो आकुलता बढ़ जाएगी मुनिराज जैसा पुर्शार्थ अभी हमारे पास नहीं ऐसा घर होता है सच मुझ तो तो कैसा हो हमारा हम विचार कर रहे थे कैसा हो हमारा आहार विहार पारस पर एक वारता उत्यादी कैसी हो तो कि पूछने की आवश्शक्ता नहीं जिसने सच मुझ उस तत्तो को ایک बार भी सुना और उसके प्रती जिसके चित्त में प्रीती प्रवर्तित हुई तो अटोमेटिक उसकी क्रियाएं उसका आचरण और उसका विचार वैसा बन जाता है उसके जीवन में अहिंसा चार प्रवर्तित हुता है कैसे खालेगा वो ये ऐसे अभक्ष कि जिनके भीतर जीव तिल मिलाते हैं अनन्त अनन्त जीव जिनको देखा नहीं जा सकता उनको खालेगा वो रात को खाएगा रात तरी भोजन कि जिसमें पता नहीं कि कितने जीव पैदा होते हैं रात में जो सूरी के प्रकाश में पैदा नहीं होते यह ज्यान है जैसे ज्यान के प्रकाश में रागद्वेश मौ पैदा नहीं होते सूरी के प्रकाश में जो जन्तु पैदा नहीं हो पाते वे रात्री के अंधकार में अनन्त पैदा होते जिकते नहीं हमको और उन सबका संपर्ख हमारे भोजन से हुदा है और हम खाते हैं आरामस और हमको समय नहीं हमारा रूटीन ही ऐसा है हमारी दिन चरिया ही ऐसी है यहां तो यह कहा है भोजन की चर्जा करते हो अरे मरकर भी तत्व कुप्राक्त करो तत्व प्राप्ति के लिए यदि मरना पड़े एक बार मर तो जाना क्योंकि जीव मरता नहीं है लेकिन उसको उपलब्ध कर ले उसलिए कैसी हमारी क्रियाएं है घर की और सारी बूलचाल कैसी है बूलचाल भी हिंसक कैसी बूली बूलते है कि जो हिंसक बूली पंजाबी बूलते है वो बूली घर में बूली जाती है खाने पीने में सारा तो सारा ही बदल जाता है जैसा मैंने कहा प्लास्टिक सर्जरी है वो तो सब कुछ बदल देती है जीवन को आमूल चूल परिवर्टित कर देती इसलिए उस व्यक्ति को द्विज कहिते द्विज ब्राह्मन को भी कहिते लेकिन जब वो जन्य उधारन करता है तब द्विज कहला था यहां यह जन्य उधारन की है हमने तत्तुग्यान की तो द्विजमेन नया जन्म हुआ है अर्थात पुराना सब कुछ पलड गया पुराने विश्वास पलड गया पुराना विचार पलड गया चिंतन पलड गया सब कुछ पलड गया और नए जीवन का सूत्रपात होता है कि जिसमें एक एक चरन, वो मुक्ती पर बढ़ता है, मुक्ती की और अग्रसर होता है, उसका नाम तत्विग्यान है, हम इसमें कच्छनाई महसूस करते हैं, और यह बात सरल है, क्योंकि इसमें किसी का सहारा नहीं, किसी का अवलमन नहीं, एक मातर अपना सहारा, और हम इतने बेरोक चलते हैं कि कोई बीच में आता नहीं ये विधान मुक्ति मार्ग का कि जहां प्रदान मंत्री चलता हो तुमा आ जाएगा कोई बीच में सड़क पार करेगा क्रॉस करने देंगे कोई इसके आगे से यहां मुक्ति मार्ग में जिसने चरन बढ़ाया उसके बीच में आने की हिम्मत आज तक किसी की नहीं कुई अनंत काल तक ये रास्ता साफ रहेगा कर्म वर्म नहीं आते हैं बीच में सब हड़ जाते हैं सब रास्ता दे देते हैं सौमी रामतीर थे न हिमालाई पर विहार कर रहे थी सामने से शिश्य एकदम भैवीत हो गया कहता है गुरुदेव रामतीर्थ ने उस तुफान की और देखा और वो एक और होकर निकल गया ये तो लौकिक चमतकार है लेकिन ये तत्वग ज्यान का जो मंत्र है ये जो जादू है वो भी ऐसा ही कि जिस समय ये बढ़ता है सब एक और हो जाते है और सारा मार्ग हमारा साफ हो जाता है लेकिन हम इसकी चाया में इस अशोक रक्ष की चाया में बैठें और फिर एक एक शन हमारा इसी में व्यतीत हो जीवन तो कितना गंदा है खाने पीने इत्यादी में सब में बूल चाल में वेवहर में कितना गंदा हो गया और वह आज की सब भेता में शामिल कर लिया गया जिसको सब भेता में शामिल कर लिया गया वो उसको कौन छोड़े गया आज की नई सब भेता खड़े खड़े ख़ड़े खाना वफे में है नहीं सब बिता खड़े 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 मुनिराजी खाते हैं क्या हो हम खड़े खड़े खाते हैं तो तो हम अभी से खाने लगे तो अब्यास हो जाएगा पर पूछना ये है कि मुनिराज से और क्या सीखा तुमने मुनिराज ऐसे खाते है मुनिराज का खड़े-खड़े खाना मैंने जैसे जो हिरन घास खाता है खाता तो है लेकिन उसका वहां ममत तो नहीं है जरा सी आठ हुई और भाग जाता मुनिराज का कैसा होता है खाता है मुनिराज तुमारी आँखों में पीलिया है मुनिराज को भूजिन करते वे देखते मुनिराज तो भीतर से कहते हैं हमको शरम आती अरे सिद्धत तुझ इसका स्वरूप है वो अंजुली फैला कर और किसी के हाथ से ग्रास ग्रण करे ये लज्जा की बात है मेरे लिए इसलिए उन्हों ने तो उस पक्ष को ही अपने जीवन से बाहर कर दिया है ये मेरी कक्षा के बाहर की बात है होता है ठीक थोड़े समय और चलने वाला है इसके बाद निश्चित समाप्त हो जाएगा और हम ये करते हैं हम करते हैं आयोजन करते हैं और दुनिया के हजारों लोगों को उस अधर्म का अवसर देते जूते पहन कर खाना खड़े खड़े खाना जूठा खाना गफे में जूठा होता है या वो सब ठीक होता है सब जूठा नहीं होता और कौन कौन आते हैं कि जी जूते के हाथ लगा अगर हाथ तो दोते ही नहीं वो सीधे तुमारे उनको छुते है और हाथ से लेते हैं साथ बहुत आराम की चीज़ है साथ आराम मिलता है इसमें तुरूसना नहीं पड़ता ये नहीं करना पड़ता बेशर्मी की चीज़ है आराम की नहीं नहीं है बेशर्मी अपने हाथ से खा रहे हैं दूसरे के घर जाके मुझे राज भी ऐसे ही खाते हैं भीदर चोके में जाके ले लेते होंगी टिफन में से आमंतिर तो वो हुता है जहां उसे सम्मान से रखा जाता है मनुहारें की जाती है यहां तो यह ग्रद की तरह से अपने आप ही सारा अपने हाथों से ताब यह दो चली गया है जमाने में तो जमाने में तो नमालूम क्या क्या चल गया है तो तुमारे तत्वग्यान का क्या होगा इसकी कोई चर्चा नहीं किजा सकती हम जमाने में शामिल हो जाएं तो जमाना तो बहुत आगे बढ़ गया है हिंसा में, जूट में, चूरी में, चल कपट में सब में आगे बढ़ गया है इसलिए ये ये तो सामुई भोज की बात तो हमारे तो घरों में भी डाइनिंग टेबिल पर जीमते हैं तो आदे खड़े तो होई जाते हैं अब उसमें भी वो डाइनिंग टेबिल ही ठक जाती है इतना हो जाता है उस पर भीड छे तो कुर्सियां और उनकी ठालियां और फिर इसके बाद और और वो डबे तरह तरह की दस तो चटनिया पिर दस प्रकार की कुछ और सारे के सारे वहां भी जूठन का कुछ पता नहीं रहता है ऐसे घर में मुनिराज का आहार नहीं हो सकते जूठन का ही पता नहीं है हम खा रहे हैं थाली में और जिसमें बनाया है वो भी उस थाली से एक इंच भी दूर नहीं है महीं रखी है वो चीज थोड़ा सा ठला लगे तो छू जाए ऐसा जूठा भोजन मुनिराज को रखा जाता है जिसको इतनी तमीज नहीं श्रावक होते हुए वो क्या मुनिराज को भोजन देगा पर जूठों के हाथ तो दोता नहीं जूती यह से पहनता है कहाथ लगे नहीं लगाना का कितने दुरगुन इस जमाने में पश्चिम से हमने ग्रेंड किये सारा का सारा पश्चिम से आया है पूरब में बढ़ना भारती संस्कती का तो लोग गीत गाते हैं लेकिन सारा अनुकरण वहां का है और हम कहते हैं हम क्या करें क्या करें अच्छे अच्छे बड़े अब तब कौन बचा है अब कौन बचा है इन दुर्गनों से जहां ये होंगे तुमान आचरन ठीक होगा और विचार तो ठीक होई नहीं सकता है क्योंकि ऐसे जो दुर विचार होते हैं उनी से ये आई विजन होते हैं और करने वाले तो करते ही हैं दूसरे, दूसरी ढंग से, हम नहीं करते हैं, इसा गंदा है, हम तो बिठा कर ही जिमाएंगे, लिवस्था करेंगे इसमें क्या है बाद, अरे हमारा तत्वग्यान का संगठन, और उस तत्वग्यान के संगठन में इतना समर्पन नहीं होता परस हाथों में लेकिन जिसे करना ही नहीं है जिसे व्यवार साधना है लोग का वो तो शुरूई छे बजे से करेगा छे बजे से बस अंत का पता नहीं है बे अंत है बारा बजे तक भी आवे तो रखना पड़ेगा और लोग जान बूच कर देर से आई सवेले का खाना कितने मजे पूरा होता है ऐसा जो किया जाता है कि शाम को चार बजे ये स्थिती है तो हम क्यों नहीं पतिबंद लगाते हैं इस पर हम लिखें उसमें यहां तक है खाना इसके बाद नहीं है इसके बाद किवाड बंद हो जाएंगा इसमें क्या दिक्कत है लेकिन नहीं चाहते है दो कि दोने ही वेवस्ता है एक एक आदत पर तत्वग्यान कंट्रूल कर लेता है स्वता ही कर लेता है अपने आप ही कर लेता है उसमें जादा महनत नहीं करनी पड़ती हमको ऐसा लगता है कि ये बहुत बड़े प्रतिबंद है हम क्या क्या देखेंगे क्या क्या करेंगे क्या क्या करेंगे ये प्रश्णी नहीं है न तत्वग ज्यान का जब उदय होता है तो वो तो कशाय पर गाज की तरह बिजली की तरह गिरता है और कशाय को इतना मंद इतना विशुद्ध कर देता है कि जीवन की चरिया ही वैग्यनिक हो जाती है उसमें यह नहीं सोचना पड़ता मुनिराज जो जिनको 28 मूल गुन पलते हैं या वो पालते हैं उनको सोचना पड़ता है का पैर का रखूँ या स्वतही अपने आप ही चार हाथ भूमी देखकर अपने आप ही चरण चलने लगते हैं आहर में सोचना पड़ता है जरा भी खटका हो जाए थोड़ा भी शंका भी हो जाए भले ना हो जीव लेकिन जीव की शंका हो जाए तो आठ छोड़ देंगे और भूजन की चरिया के लिए जाते समय है अगर कोई ऐसी गंदी वस्तु दिखी जाए अंतराय कर जाएंगे चले जाएंगे वापिस हम तो घरों में खाते हैं टमाटा, तर्वूज कैसे हैं इस पड़ार्थ खाने लाइक जैनियों के अरे आलू और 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 जिनकी चर्चा हम करते हैं दीदल ये तो खाने लाइक है यह नहीं इनकी दो बात ही नहीं है लेकिन जिन में हमारे परिणाम्स खलित होते हैं वे वस्तुएं भी छोने लाइक नहीं जैन के घर में आने लाइक नहीं सब सब छुड़ा दो गए तो कोई विटामिन, कोई प्रोटीन बहुत हैं बहुत हैं, दस लाख हैं बनस्वति इसलिए ओ कमी नहीं है प्रोटीन और विटामिन की और जैन कभी भी प्रोटीन और विटामिन की चिंता नहीं करता अरे, मुनिराज का अधर्षदेखो न कि जिनको पताई नहीं है भोजन मैंने कितना हलका कितना दुर्बल उनका भोजन का परणा जरासी शंका जरासी कोई अंतराय का प्रसंग आ जाए छोड़ कर चल देते इसके बाद भूजन का विकल्प नहीं आता 24 गंटे में भी कोई नियम नहीं कि भूजन का विकल्प आ जाए नियम नहीं चैतन्य के चिंतन में लीन हो गए तो महीनों निकल जाते लेकिन इतना दुर्बल होता है वो विकल्प कि पूरा हो गया तो हो गया नहीं हुआ तो वापिस जाकर अपने व्यवसाई में लग जाते फिर वो विकल्प नहीं आता फिर शाम को निकल जाए ऐसा नहीं होता है 24 गंटे में किबल एक बार ही अहार का विकल्प उठ सकता है उठना आवश्यक नहीं इसे कम में तो होगा ही नहीं करते हैं न महीनों के पाई रूप नहीं होती जलर नहीं होती जोड़ के तुमें के दिकरा है वेता नहीं है हम तो पूलर है तुमको जो धूप में दिखाई दे रहा है वो मैं नहीं हूँ मैं तो चैतन की के अशोक रख्ष की शीतल चाया में रहता हूँ इसलिए मुझे दूप नहीं लगती लगना दूर रहा उसका विकल्प नहीं होता आज गर्मी ज़्यादा है एकल्प महिजाज पर नहीं हाँ अटा हो तो गड़ नहीं छोड़ता है जिए इसलाइट हो जायाए टाकत नहीं है आट्म में अनंत टाकत है वो तो जिए मरता ही नहीं है तो उसे क्या धूप और कौन सर्दी जिए मौत यह नहीं है आट्मा मरा आत्मा आसका मरा तो फिर पैदा किसे हो गया मरी गया दो तो के लिए उचलते है हमको आता है दान का भाव है ना दान जो लक्षण है शावक का तो कभी किया दान कभी यह भाव आता है जब दस बसते हैं कि मेरे घर में कोई भावलिंगी संत आवें आकाश से ही उत्रें भलेई आता है यह भाव शावक का लक्षण है या नहीं दान हार दान लेकिन हों रतनत्रे की प्रेणा देने बाए रतनत्रे से जो विभूशित हों प्रेणा तो उनसे मिलेगी ना जाता है क्योंकि उसके पास अभी रतनत्रे की कमी है पूरा नहीं है और उस रतनत्रे के परिवर्धन के लिए मुनिराज के पास जाता है उसे प्रेणा मिलती है कब नहीं यह पदाते हैं कि वो दिन कब आये कि जब मैं नगन दिगंबर होकर जंगल में विचरन करूँ विचरन करूँ मैं गुमता रहूँ वो नहीं लेकि उस निर्जन ये कांत में उस शुद्ध चैतन्य के भीतर समाज स्वरूप मंथर कहते हैं मुनिराज की स्वरूप मंथर स्वरूप मंथर मैंने चैतन्य के भीतर जिनका उपियूग जाकर पशर जाता है पसर जाता है जैसे बहुत नीद आ रही हो और एकदम कूलर में जाकर पसर गया अब जगाते जगाते भी जागता नहीं बाहर निकलता नहीं आवाज सुनता नहीं इस तरह है जो चैतन्य की वो शीतल चाया में पसर जाते हैं और बाहर 28 मूल गुण में भी नहीं आना चाते महाँ पर आग लगती है लेकिन आना पड़ता है क्या करें क्योंकि अभी इतनी निरंतर अविराम वहां ठहरने की शक्ती नहीं हुई पैदा वो पैदा होती है एक अक्षा आगे जिसे आठ्वा गुनस्थान कहिए वहाँ से होती है पैदा फिर वहाँ से ऐसा नहीं होता कि फिर आएं छटे में और आर विहार करें यह दिया नहीं होता यह दिक्षपक्षेनी हो निश्चित मोक्षोगा एक अंतर मूर्त में ये सारी साधना हो जाएगी संसार का अर्जन करने में और संसार को बढ़ाने में जीव को अनाधिकाल लगा लेकिन संसार का ध्वस्त करने में 48 मिनट भी नहीं लगते कौन सा पुर्शार तेज हुआ रुई का गोदाम इकठा किया हो तो उसमें तो बरसों लग गए हूँ लेकिन ध्वस्त करने में कितना समय लगीगा ये कुछ नहीं एक दियास लगी डाल देना बस तिर देखना मत इस तरह ध्वस्त हो जाता है सब कुछ अंतर विकार और उसके साथ ये करम वरम सब निकल जाते है सब समाप्त हो जाता इतना बल है उसका चैतन्य का और चैतन्य निष्ट उपियोग का इतना बल ऐसे मुनिराज के लिए ये तत्वग्यानी श्रावक वो उचलते हैं उस पद को अंगीकार करने के लिए क्योंकि वो तत्वग्यानी ही जानता है कि मुनिराज को आनंद कैसा होता है वो आनंदित ही होते हैं दुख नहीं होता है वस्कर उतार देते हैं सारा मौसम की विशमताएं सारी सहन करते हैं जड़ियां लगी हैं रक्ष के नीचे ध्यान कर रहे हैं दुनिया तो समझती है कि ये आदमी है या पाशान वहले पाशान ही है आदमी होता तो भाव जाता पाशान है पाशान की तरह सह जाते धर्ती की तरह जिनकी क्षमा है और वचन जो निकलते हैं तो जैसे अम्रत बरस्ता ऐसे वचन निकलते हैं ये हमारा चित्त हो इस तरह का मैंने कितना बटा हुआ चित्त हमारा रहता है कि हमने इस तत्वग्यान को सुनने का और इस पर विचार करने का चले अथवा विचार में ना चले नहीं चले तो भी उसकी महिमा भीतर ग्यान और शद्धा में पड़ी आई दिया आवश्यक नहीं है कि हमेशा वही विचार चले लेकिन सचाई तो यह है कि वही चलता है क्योंकि वही सर्वों पर इमान लिया गया है तो जो सर्वों पर इमान गया है उसे यह कब हड़ जाएगा इसका चित्व हड़ता नहीं है एक माँ जिसका पांच वर्ष का बालक हो गया है तो उसकी बाहरी चेश्ट आएं तो हम तरह तरह की देखते हैं उसे खाता हुआ भी देखते हैं किसी दूसरे के घर में उसे खिलाते हैं बड़ी देला सा देखा कभी कभी हंसकर भी बात देखा है आपने मेरा लाडला आपने देखा है हाँ एक बच्चा देखा थो था प्रसन्न हो जाती है लेकिन उसकी विरह का जो की वो जो चिंतन धारा है वो समप्त हो जाती है विरह धारा नहीं होती है लगातार भीतर पड़ी है इसलिए आचारी कहते हैं कि हम अधिक समय की बात तुम से कहां करते हैं इस तत्व ज्ञान को तुम केवल छह मैने का सम्मान दे दो अधिक से अधिक है यह तो बात वर्ना भी हैं सबाब में बेठे बेठे ही हो सकता है पश्शनमा स्मेकम इस सुत्र है यह अपन को अपने मन की थोड़ी बात करते हैं एक भी बात मन की नहीं सारी बात आगमा और परमागम की पश्शनमा स्मेकम अरे एक बार छह महीने करके तो देखो छह महीने रामचंद्र को नहीं विकल्प रहा धरावाई सीता का रहा ना तो रह सकता है कर नहीं रह सकता है तो दुनिया का जब रह सकता है छह महीने क्या अग्यानी को तो कितना रहता है वो रह सकता है तो जगत का जो सर्वोत कश्ट पदार था है एक रत्न है अनमोल जो खरीदा नहीं जा सकता ऐसे रत्न का जिसने कीमत की मूल्यांकन किया और उसकी जिसको प्राप्ति हुई तो उसको छे महीने क्या नहीं हो सकते है अनंत काल उसकी महिमा में बीते गा भगवान सिद्दू को महिमा किसकी है ये तीन लोग ग्यान में आते हैं सोवर्गों के विमान दिखते हैं तो बड़े पसंद होते हुए कि कुछ नहीं है उनके लिए अगर ऐसा होता छोड़ कर क्यों जाते सरवार सिद्दी से तो पास ये सिद्दिशिला पैदल जा सकते हैं आरहां और उस देव हैं क्यों नहीं चले जाते कि हम ऐसा अन्याई नहीं करते हैं हम ऐसा अतिक्रमा नहीं करते हैं सरवार सिद्दी में हैं और सिद्दिशिला पास है लेकिन अभी हमारी युग्यता वो नहीं वापिस नीचे जाएंगे और मुनिवरतंगी कार करेंगे इसके बाद संपून रूप से निर्मल होकर आत्मा का एक-एक प्रदेश निर्मल भीतर के विकार से भी निर्मल और बाहर कर्मों से भी निर्मल इस तरह दे तक का भाव करके और भगवन आपकी बस्ति में आ जाएंगे जल्दी नहीं है जल्दी करने से तो मृत्योर धावती धावता है जल्दी करता है किसी की भी जल्दी सम्मेकदशन की जल्दी करे जल्दी कैसे करेगा बताता सही कैसे जल्दी करे विधी पूरवक करो अगर पुरशार्थ हमारा तेज है तो एक व्यक्ति पंदरे मिन्ट में पैदल स्टेशन पहुंच जाता है और एक व्यक्ति को जो धेरे धेरे जाता है दो घंटे लगते हैं लेकिन गंता भी दोनों का एक तो देर लगती है तो लगे यहां क्या तकलीफ है उसका खास चिंतन तो यह है यहां क्या तकलीफ आत्मा तो वही अतियन उस फौलादी के लिए में सुरक्षित तत्व है कि जिसको कोई छूबी नहीं पाता ऐसा मैं हूँ जब यह जानता है तो उसको चिंता किसकी इसलिए संसार में रहने की कोई खुशी नहीं प्रमाद नहीं और सिद्ध बनने की कोई उतावल नहीं उसका नाम तत्वज्यान वो सिद्ध बनता है जिसने सिद्ध दशा से भी ममत्व तोड़ दिया वो सिद्ध बनता है क्योंकि वर्तमान में है सिद्ध से उंची वस्तू सिद्धत्व से मैंने सिद्ध दशा जिसका अवलमन करती है ऐसा जो शुद्ध चैतन्य है ग्यायक जिसको ग्यायक कहते है वो वर्तमान में भगवान सिद्ध भी अनंत काल तक उसी के अवलमन पर निरंतर उस आनंद में डुपकियां लगाते रहे बस ये की काम है सिद्धों का और भी है कोई काम जिसको ऐसा अनंद मिल गया हो वो वापिस आएगा यहां जुआला में दावानल में नहीं आता है इसलिए हम क्या चिंतन कर रहे हैं कि ऐसी दशा तक पहुचने के लिए हमें कितना नहाना चाहिए कितना पारिमार्जन कितने विशुद्धी हमारी होनी चाहिए कि सचमुष्टो इस तत्वग्ञान का उलमन लें तो यह एक एक आदत पर कंटूल कर लीता है कैसे बोलना कैसे चलना कैसे खाना किस तरह खाना क्या खाना इत्यादि यह सब उसमें शामिल हो विर्थ की आदतें समाप्त हो जाती है विर्थ के पाप समाप्त होते हैं सबसे पहली बात तो ही है, जीव व्यर्थ के पाप बहुत करता है, वचन से ना हो, काई से ना हो, तो मन में बहुत करता है, वो सब छूड़ जाते हैं, ऐसा एक मुसलाधार वर्षा है, शीतल जल की, जैसे तपी हुई धरती है, और पहली ही मुसलाधार वर्षा में वो धरती शीतल हो जाती है, उसी तरह तत्वग्यान की मुस्राधार वर्षा होते ही कशाय छिन्न भिन्न हो जाती है शान्त हो जाती है शुबुपयोग वो की चला चला कर लाना नहीं पड़ता है शुब्भाव लेकिन उटोमेटिक इस तरह आ जाती है सारी चरिया बदल जाती है, जीवन बदल जाता है, इसका नाम तत्वग्यान हमाई तो कई आतें रहती है समयसार पढ़ते हैं बड़े बड़े विद्वान लिए हाथ में पैंसिल अब वो पैंसिल से इस पर भी चिन्न करते हैं समयसार की गाथा और टीका पर और उसको मूँ में भी रखते हैं या फेरते हैं मूँ भी ले लेते हैं तो हम जाकर पूछते हैं सावी पैंसिल क्यों लिए हैं कुछ नहीं इसमें चिन्न कर लेते हैं जो खास बात आती लेकिन हमने तो आज समझा कि पैंसिल के दो उपयोग होते एक तो ये बच्चों की चूसने की तरह चूसी भी जाती है और एक इस सिचन भी किया जाता है ये हमारी आदत इस सम्मान होगा जिन्वानी का होगा सम्मेक दर्शन बैठेंगे कहीं कुर्सी पर बैठेंगे परलंग पर बैठेंगे पैर हिलाएंगे बैठेंगे पैर क्यों हिलाता है अजी वो वेसे हिलते हैं उसमे क्या है पर क्यों हिलाता है क्या है बात तकलीफ है लखवा हो गया है कमपन है क्यों हिलाता है बैठेंगे तुझे नहीं होगा सम्मेक दर्शन तेरे तो यही बस में नहीं है तेरा मन बस में नहीं तेरा वचन बस में नहीं काई बस में नहीं होगा कहां से ऐसे गलीच आजमी को वहां ले जा जाएगा जो उस बस्ती को खराब करें सारा एक मचली तो सारे जल को गंदा करती है तयार है हम यह सब करने को किसमें क्या तयारी है इसमें तो हम बंदन से मुक्त हुए हमारी आदत थी न वो खाता है जैसे कोई बार बार खाता है तो बंदन में है या आजाद है आनंद में क्योंकि उसके बिना उससे रहा नहीं जाता तो बंदन हुआ या नहीं और जिसका चित्त इतना स्वतंत्र हो गया नहीं चाहिए मेरे को तो बंदन से मुक्त हुआ बंदन से जितना मुक्त हुआ उतना आराम है ना मैं तो बहुत आराम में हूँ जी पहले दिन भर बकरी की तरह चबाता था अब बस केवल इतना सा लेता है ये आदतें एक एक आदत एक बार मैं तो ये लक्षन जानता हूँ मुमुक्षुका उसको एक बार कोई सही बात कह दी जाए और फिर वह उस गंदी आदत को छोड़ दे क्योंकि वेर्थ की है निकम्मी है उसकी आवशक्ता नहीं है तो यदि वह छोड़ सकता है ततकाल और दूसरी बार उसकी आवरत्ती ना हो तो वह पात रहे ये लक्षन है मैं तो ये लक्षन बनाता हूँ और उसके आप पूछे ले ना क्या बनाते है क्योंकि वेर्थ की है तेरे हाथ में अगर बिच्छू आगया है तो तू इसको पालेगा ये छोड़ेगा ततकाल तो जी वेर्थ की गंदी आते हैं अनर्फ दंड जो है उसको क्यों अंगी कार कर रखा क्यों करता है वेर्थ हाथ हिलाता है पैर हिलाता है कभी क्या करता है प्रवश्यन करते करते पहली लाते हैं बसमें नहीं वो किसका प्रवश्यन करते हैं तत्य ज्यान का सम्यक दर्शन का नहीं होगा वो जिनको जिनका मन इतना कमजोर है कि वो इन गंदी आदितों में इतना फस गया है कि उनको छोड़ नहीं सकता तो वो जीव आगे बढ़ी नहीं सकता है उसका संसार अभी बहुत बाकिए इसलिए ये सारा का सारा ये तो शर्त है इसकी तत्य ज्यान की कि वह जीवन में काया पलट कर देता है और इस तत्य ज्यान का कोई कारिकरम नहीं होता कि हम दुसाब प्रात्यकाल उटके और आत्म का चिंतन कर लेते बस उस समय बहुत आनन दाता है इसके बाद तो अब बहुत सारे काम है बहुत सारे काम है इसके बाद कि बहुत अच्छे हैं आप ऐसे अच्छा करते हैं लेकिन अभी दिल्ली बहुत दूर है क्योंकि इसका कारिकरम होगा जो सर्वोत कर्ष्ट वस्तु है और उसकी प्राती का जो प्रेत्न है उसका कारिकरम होगा बीमारी को दूर करने का क्या कारिकरम है मैंने बीमारी को दूर करने का जो कारिक्रम है वो हमारा निश्चित है कि नहीं घड़ी से बस बाकी समय में दूर नहीं करेंगे ये तीन टाइम का है बस केवल इसके बाद बीमारी को कह दिया है कि रुकी रहना जाना मत ये चौवीस घंटे होता है वो काम ये तत्तग्यान ऐसी आउशदी है कि जो प्रति समय उसका शाय को द्वस्त करती है इतनी ताकत है इसमें और इसका कारिक्रम नहीं होता सर्वोत कृष्ट बस्तु की प्राप्ति के लिए कभी कारिक्रम नहीं होता और जो अन्य कारिक्रम हैं वे केवल देखे जाते हैं सच्मुश तो उसका मन उनके भीतर है जै क्योंकि वो जानता है कि मेरा तो एक ही विञवसाइई है बिजनिस है मुख्टी का मुख्टी का बिजनिस जिसन्हें स्विकार किया उसको दूसरों में दूसरे भातें होती हुई दिखाई देती है पर मन नहीं लगता वो मा जो भोजन करती दिखाई दे रही है उसका मन है भोजन में मुनिराज जो भोजन करते दिखाई दे रहे हैं उनका मन भोजन में है यह अत्यंत विरक्त है अरे वो ममत तो है यह नहीं वो तो तूटी चुका है लेकिन ये जो भोजन का राग है ये राग भी इतना निर्बल है इतना दुर्बल है कि तुरन तूड जाता है तुरन तूड जाता है श्रावक तो ये तो बहुत धोका देते हैं मुनिराजों को वो जीव हो नो जीव तो केज़े तमारा जीवनी इलाईची इलाईची चीटी नहीं है काली तो मुंदराज भी जीम लेते है कभी तुमको शंका हो गई है और निर्णे नहीं हो पा रहा है भोजन छोड़ दो जान वर छोड़ देते हैं मनिराज चैतन वेहरी गगन वेहरी धर्ती पर नहीं रहते हैं मुनी तो आस्मानी तत्व है महा रहते है हम भीतर से नहीं पैचानते सदा आनंदित रहते सर्दी गर्मियादी सर्दी गर्मियादी मंडी में जाने वालों कोई नहीं लगती है लगती है लगती हो तो वेस एक वर्ष में दिवाला हो जाएगा सहते हैं लेकन सहते हैं पर भीतर से धारा आनंद की बहती रहती है आज पांच हजार हुए वो धारा बहती रहती है तो उस बल पर सब नहीं सह लेते हैं मुझराज नहीं सह लेंगे उनको कौनसी चीज मिल रही है कि वह अक्षय वस्तू कि जिसके भीता सुधाई सुधा अम्रती अम्रतवरा वो मिल रही है इसलिए ये सदा अनंदित रहते हैं एक एक शण अनंद का रहता है कितनी बार जाते हैं चैतन्य में एक दिन में कितनी बार जाते हैं भोजन करते करते तो नमालुम कितनी बार आत्मा अन्भूती हो जाती शुद्धो पयोग हो जाता भोजन करते करते चलते चलते चलने में टाइम लगता अग नहीं एक गाउं से दूसरे गाउं जाएंगे गंटे बर लगेगा अग नहीं गंटे बर तक आत्मा की अन्भूती नहीं होगी यहां तो आवश्चक है कि मद्यमंतर मूर्त में होना चाहिए अन्भूती चलते चलते अन्भूती लेटे लेटे अन्भूती, सोते हैं, नीन आती है मनिराज हो तो आदमी है कोई पत्थर थोड़ी है जो नीन नहीं आती हो अरे तुमको नीन नहीं आती है अगर तुमारा बालग होस्पिटल में है उस माँ को नीन नहीं आती है उनको नीन आएगी तो भी बीमार हो जाएंगी तो कि ऐसे मूर्खों की प्रश्णों का क्या जवाब दिया जाए अरे उनके पास पुर्णे का इतना स्टॉक है कितनी विशमताएं है हम तो आज एक थोड़ी सी धूप से प्रभावित हो जाएं तो बीमार हो जाएंगे मुद्राज को नहीं होते हैं क्या कार रहा है पुर्णे का स्टॉक इतना है प्रती समय भाव कैसे होते हैं उच्च गोटी के पाप भाव होता है मुद्राज में पाप भाव तो होता ही नहीं सचमुझ तो शुद्धो पयोग रूप वीतराग भाव और उसके साथ में शुब भाव जितना बच गया है कशाय जितने बच गयी है शुब रूप है वो अशुब भाव तो होता ही नहीं किसी समाज के धंदे में पड़ते नहीं दूर रहते संसर्ग से दूर रहते लोक-संग जिनको सुहता नहीं भीतर से नहीं जिनको पसन लोक-संग वो भावना तत्वग्यान में बसी हुई है इसलिए तत्वग्यान पूरवक आत्मान भूती हो और उस आत्मान भूती के बाद शीग से शीग ऐसी मुनी दशा हम सभी को प्राप्त हो यह बाद को